हाय my dear friends, या तो आप उम्र के इस पड़ाव को पार कर चुके हैं या आप इस पड़ाव में हैं, आप किसी भी अवस्था में हो, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हम बात करने वाले हैं लव, Career और हेल्थ में किसको प्रायोरिटी देनी चाहिए और क्या हमें करना चाहिए ताकि हमारा भविष्य उज्जवल भविष्य हो। ध्यान रखिएगा, आप चाहे Career की बात करें, आप चाहे लव की बात करें, सबसे पहली प्रायोरिटी हमारी हेल्थ होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपकी हेल्थ ठीक है तभी आप Career में आगे बढ़ सकते हैं। यदि आपकी हेल्थ ठीक है तभी आपको कोई प्यार करेगा या अपने प्यार को लंबे समय तक आप बरकरार और बनाए रख सकते हैं। तो इसी विषय पर हम लोग बात करने वाले हैं। मैं यहाँ पर आपको कोई गाइडलाइंस देने वाला नहीं हूँ, मैं तो यहाँ पर आपको केवल समझाने वाला हूँ कि आपको क्या करना चाहिए। ये आपका पर्सनल निर्णय रहेगा कि आपको दोनों में से क्या चूज़ करना है। हेल्थ लेकिन दोनों ही अवस्था में सबसे पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। हम बात करेंगे Career और लव के बारे में। आप मैं बात करता हूं कि ज़्यादातर Career और लव की अपॉर्चुनिटी को सिलेक्ट करने के लिए ना जो राइट एज ज़्यादातर जो होती है वो होती है अट्ठारह से चौबीस साल की उम्र। इस एज को ना golden period of the age भी कहते हैं। आपकी उम्र की सबसे बेहतरीन समय जो होता है ना वो होता है अट्ठारह से चौबीस का, क्योंकि इसी समय पर आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ों में बदलाव आने वाला है। सबसे पहली बात, जब आप इस गोल्डन पीरियड की एज में होते हैं तो सबसे पहला जो इम्पैक्ट होता है वो होता है न्यू एजुकेशन सिस्टम। फ्रेंड्स, हम बचपन से ही ना स्कूल में पढ़ते आए हैं, तो स्कूल में पढ़ते समय हमारे पास बहुत सारी बाउंडेशंस हैं जिसको पैरामीटर को हमें फॉलो करना होता है। जैसे किस तरह से होमवर्क करना है, अटेंडेंस कैसी होनी चाहिए, यूनिफॉर्म आपकी ठीक होनी चाहिए। आपके फ्रेंड सर्कल में भी ना लोग निश्चित होते हैं, फर्स्ट क्लास से लेकर और ट्वेल्थ क्लास तक लगभग ज़्यादातर लोगों के दोस्त एक जैसे होते हैं और बचपन से ही हम एक दूसरे की आदतों को जानते हैं, अच्छाइयों को और बुराइयों को जानते हैं। जैसे ही आप 18 से 24 की एज में आते हैं, मतलब ट्वेल्थ क्लास पास करते हैं, तो आपका एजुकेशन सिस्टम बिल्कुल बदल जाता है। मतलब वो स्कूल वाली बाउंडेशन नहीं है, वो यूनिफॉर्म का सिस्टम नहीं है, वो क्लासरूम में अटेंडेंस की बाउंडेशन नहीं है, होमवर्क करने का कोई रूल एंड रेगुलेशन नहीं है। यहाँ पर आपकी लाइफ में एक नया टर्निंग पॉइंट आता है और जिस टर्निंग पॉइंट में आप एक नए एजुकेशन सिस्टम में आते हैं। और जैसे ही कहते हैं ना कि समय में परिवर्तन आता है, तो हमारी लाइफ में भी एक बहुत बड़ा चेंज आता है। सबसे पहला जो चेंज आता है वो होता है फ्रीडम ऑफ लाइफ। आपको ऐसा महसूस होने लगता है कि हम स्कूल की बाउंड्रीज को तोड़कर कॉलेज की ऐसी लाइफ में आ गए हैं जहां हम, हम अपनी मन मर्जी से अपने जीवन को जी सकते हैं। और फ्रीडम ऑफ लाइफ मिलने के साथ साथ बहुत सारी बातें आपके सामने आपकी लाइफ में आती हैं जो आपको आगे बढ़ाने में या आपको पीछे धकेलने में बहुत बड़ी कारगर सिद्ध होती हैं। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि इस फ्रीडम ऑफ लाइफ को आप कैसे एंजॉय करते हैं। न्यू फ्रेंड्स आपकी लाइफ में इंट्रोड्यूस होते हैं। जैसे आप स्कूल पार करके कॉलेज जाते हैं तो स्कूल के कुछ दोस्त आपके साथ या तो कॉलेज में होते हैं या वो किसी दूसरे कॉलेज में चले जाते हैं। लाइफ के अलग अलग पड़ाव में अलग अलग लोग अलग अलग जगह चले जाते हैं। इसीलिए यहाँ पर आपको नए दोस्त मिलते हैं। जब आप कॉलेज में जाते हैं, किसी प्रोफेशनल कोर्स में जाते हैं या कहीं भी नई अपॉर्चुनिटी, कहीं ट्रेनिंग, कहीं इंस्टीट्यूशन के प्रोफेशनल कोर्स में जाते हैं, तो नए दोस्त आपके लाइफ में बनते हैं। फ्रेंड्स, बचपन से जो दोस्त हमारे साथ होते हैं ना, उनके बारे में हम बहुत कुछ जानते हैं, उनकी हैबिट्स को जानते हैं, उनके नेचर को जानते हैं, उनके एक ही साथ प्रारूप से हम पढ़ते चले आते हैं। जब नए दोस्त ज़िंदगी में आते हैं तो कई बार हम ये निर्णय नहीं कर पाते कि उनमें से कौन से दोस्त हमारी लाइफ के लिए बेहतरीन है और कौन से दोस्त हमारी लाइफ के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं। साथ में बॉडी में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं। एक युवा जब अपनी 18-19 साल की एज को पार करता है ना, तो लाइफ में बड़ा चेंज आना शुरू हो जाता है और ये नेचुरल है, प्रकृति की ओर से ही हमें ऐसे लाइफ में हार्मोनल चेंजेस मिलते हैं। हमारी नई उमंगें होती हैं, नए सपने होते हैं, नया जोश होता है, नया जुनून होता है, नए दोस्तों से मिलने की चाहत होती है, फ्रीडम में जीने की आदत में हम पढ़ना चाहते हैं और यहीं पर attraction to the opposite sex, opposite gender हमारा बढ़ने लगता है, क्योंकि लाइफ ना एक नए पड़ाव में जाने वाली होती है, जिसकी वजह से दूसरे जेंडर के प्रति हमारा आकर्षण बहुत अधिक बढ़ जाता है। ऐसे में ये निर्णय कर पाना बड़ा मुश्किल हो पाता है कि हमें हमारे लाइफ में एजुकेशन को प्रायोरिटी देनी है, लव को प्रायोरिटी देनी है, या हमें अपनी लाइफ में अपने करियर को प्रायोरिटी देनी है। फ्रेंड्स, लाइफ में आपकी प्रायोरिटी क्या होगी ये आपके ऊपर निर्भर करता है, लेकिन मैंने बहुत सारे अनुभवी लोगों से जब बात की, जिन्होंने लव मैरिज की, जिन्होंने अरेंज मैरिज की, जिन्होंने करियर को प्रायोरिटी दी, जिसने लव को प्रायोरिटी दी, तो वहाँ से बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर निकल कर आए जो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। Why your first priority should be your career, इस बात को मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपने प्यार या अपने करियर में से किसको प्राथमिकता देते हैं। पर अनुभवी लोगों ने जो कहा वो बात मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि अगर आप अपने लव को प्रायोरिटी देते हैं ना, तो love can wait for you. प्यार जो है ना वो आपके लिए इंतज़ार कर सकता है। एक जो युवावस्था का प्यार होता है ना, वो बहुत जल्दबाजी में होता है। उसको ऐसा लगता है कि मेरी लाइफ ख़त्म हो जाएगी अगर मैं इसके साथ नहीं रहा, है ना, ऐसा महसूस होता है। लेकिन करियर जो है ना वो कभी भी आपके लिए वेट नहीं करेगा। बहुत सारी ऐसी करियर की अपॉर्चुनिटीज़ है जहाँ पर एज बाउंडेशन होती है। जैसे एग्जांपल, आप यूपीएससी का एग्जाम क्रैक करने वाले हैं तो 28-30 साल तक की आपकी एज लिमिट की बाउंडेशन है। आप नेवी में, बीएसएफ में, आर्मी में, एयरफोर्स में जाना चाहते हैं तो वहाँ भी एक एज बाउंडेशन है। बहुत सारे कोर्सेज़ के लिए एज बाउंडेशन होती है। अगर आप प्यार के चक्कर में पड़े रहेंगे तो करियर में आप पीछे रह जाने वाले हैं। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब हम प्यार करते हैं ना किसी को, तो हमारा 100% जो प्रायोरिटी ऑफ टाइम होता है वो लव होता है। लेकिन जो लोग इंटेलिजेंट हैं, शार्प हैं, वो जानते हैं कि प्यार और करियर में किसको कितना समय देना और कैसे दोनों को एक साथ मैनेज करना है। ये भी मैं बात आपको बताने वाला हूँ। अनुभवी लोगों ने जो लव मैरिज कर चुके हैं और लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हैं, उन्होंने भी मुझे बहुत सारी बातें बताई जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, आप अगर अपनी लाइफ के गोल्डन पीरियड में हैं तो प्यार आपके लिए इंतज़ार कर सकता है, लेकिन करियर आपके लिए इंतज़ार कभी नहीं करेगा, क्योंकि जहाँ पर एज बाउंडेशन है वो सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपसे छूट जाने वाली हैं, क्योंकि यदि आप प्रायोरिटी 100% अपने प्यार को देते हैं। दूसरा, love will not feed you.
प्यार आपको ना फीड नहीं करेगा, फीड क्या करेगा? आपका Career. आप अगर Career में अच्छे से एस्टेब्लिश हो जाएंगे तो आप कभी भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम में नहीं आएंगे, अपनी फैमिली को अच्छे से रख पाएंगे, अपने आ, घर, मकान, गाड़ी, जो भी सपने आपने देखे हैं वो सारे पूरे कर पाएंगे। इसीलिए Career को प्रायोरिटी देना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा प्यार जो है ना, है तो वो परमानेंट, लेकिन बहुत सारे लोग कहेंगे सर आपने लिख दिया कि टेम्परेरी होता है, टेम्परेरी हैप्पीनेस होती है। दोस्तों अगर आपकी प्रायोरिटी आपका प्यार है, उसके अलावा आपने अपने Career पर फोकस नहीं किया, तो वो प्रायोरिटी जो आपकी थी ना वो टेम्परेरी रह जाने वाली है। क्योंकि एक बार जब आप एक रिलेशन में आने के बाद शादी कर लेते हैं और जीवन यापन करने के लिए आपको प्रॉब्लम्स आती है ना, लाइफ को अपने एंजॉय करने के लिए आपको फाइनेंशियल साउंडनेस की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पर आपको पता लगता है कि वो जो प्यार था ना वो टेम्परेरी था, क्योंकि आपने अपने सपने पूरे करने के लिए केवल प्यार को प्राथमिकता दी है। लेकिन आपका जो Career है वो एक परमानेंट हैप्पीनेस आपको देता है, आपको फाइनेंशियल साउंडनेस देता है, आप अच्छे से अपने सपनों को पूरा कर पाते हैं। और जिन लोगों का Career सेट है ना, उनको प्यार की अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ जब भी मिल जाती हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप क्या प्रायोरिटी देते हैं, ठीक है ना। Career can give you name, fame, respect, money, but love will not. ये डिपेंड करता है कि आपकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, इसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। Career अगर आपका एक अच्छे सेट हो जाता है ना, तो आपका नाम बढ़ता है, आपका फेम बनता है, आपकी रिस्पेक्ट बनती है, आप मनी जनरेट कर सकते हैं। और मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जो अपनी लाइफ में Career को प्रायोरिटी देते हैं, उनका अनुभव है जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो Career को प्रायोरिटी देते हैं और Career सेट हो जाने के बाद भी उनकी लाइफ में लव की अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं और अच्छा जीवन साथी, जब आप ज़्यादा सफल होंगे ना तो आपको अच्छा जीवन साथी भी मिलने वाला है, अच्छे से प्यार करने वाले लोग भी मिलने वाले हैं। 18 से 24 की जो गोल्डन एज है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है ये आइडेंटिफाई करना कि मैं दोनों के बीच में समन्वय कैसे बनाऊँ, दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन कैसे बनाऊँ, या मेरी प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए। Identify the most important values you want to prioritize. आप इनमें से कौन सी इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं जिनको प्रायोरिटी देना चाहते हैं। Then you can define, you can decide if love और your career. आप सबसे पहले अपनी प्रायोरिटी को डिसाइड करें कि मेरे जीवन की प्रायोरिटी क्या है, मेरे जीवन में खुशहाली के लिए सबसे महत्वपूर्ण बातें क्या हैं, मेरे पेरेंट्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, मेरे सोशल सर्कल के लिए इंपॉर्टेंट क्या है। उसके बाद आप डिसाइड करें you want to involve your hundred percent time in love और विद your career, या यदि आप समझदारी से काम लेते हैं ना तो अपने प्यार के साथ साथ भी आप अपने Career को सेट कर सकते हैं। एक छोटा सा समय अपने प्यार के लिए निकालें, अपने लव के लिए निकालें और बाकी बचा हुआ समय अपने Career को सेट करने पर लगाएं। बहुत सारे लोग जो लव मैरिज करते हैं ना, यंग एज के साथी हैं, वो लोग ये बात बताते हैं कि हमने हम प्यार में तो थे, लेकिन उसके बावजूद भी हम दोनों ने मिलकर अपने Career को सेट करने पर भी अपना ध्यान लगाया और फोकस किया कि प्यार के साथ साथ जब हम अपने Career में सक्सेस हो जाएंगे तब लाइफ को आगे बढ़ाएंगे और तब लाइफ को आगे एंजॉय करेंगे। तो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपकी लाइफ की प्रायोरिटीज़ क्या हैं। तो सबसे पहले अपनी लाइफ की प्रायोरिटी डिसाइड करें और उसके बाद ये डिसाइड करें कि क्या आप लव या Career, दोनों में से क्या चुनते हैं, और यदि दोनों को एक साथ चुनते हैं तो उनके बीच में आप कोऑर्डिनेशन कैसे बिठाएंगे। साथ में बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले ये तीन चार बातें हैं जिनको आपको आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Number one, your financial background. Friends, बहुत सारे लोगों का फाइनेंशियल बैकग्राउंड ना बहुत साउंड होता है, वो फाइनेंशियली बड़े रिच होते हैं, तो उनको फ्यूचर को लेकर ना बहुत ज़्यादा मतलब रिस्क फील नहीं होता, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं होती है, है ना। तो ये आपको देखना है कि सबसे पहले आपका फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है। मैंने आपसे कहा लव वर्सेस Career में सिलेक्शन करने से पहले आपको ये देखना है कि आपका फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है। यदि आपका फाइनेंशियल बैकग्राउंड स्ट्रांग है तो ये आपका डिसीजन होगा, you want to your you want to make your career first और you want to go for the love. और उसके बाद पॉसिबिलिटीज़ ऑफ अपॉर्चुनिटी। कई बार क्या होता है, फाइनेंशियली आप बहुत ज़्यादा साउंड हैं लेकिन पॉसिबिलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी आपके पास नहीं है। जैसे बहुत सारे लोगों की फैमिली में क्या होता है कि जो पेरेंट्स हैं वो गवर्नमेंट जॉब में हैं, तो यहाँ पर उनके पास फाइनेंशियल साउंडनेस तो है, फ्यूचर सिक्योरिटी तो है, लेकिन वहाँ पर आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास नहीं है, क्योंकि जब तक आपकी जॉब नहीं लगेगी तब तक आप भी आगे नहीं बढ़ेंगे। उस पैसे से आप करेंगे क्या, ये आपको देखना है कि क्या आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पेरेंट्स का बहुत अच्छा बिजनेस एस्टेब्लिश हो रखा है, बहुत अच्छा बिजनेस सेटअप है और पता है कि बेटा कितनी भी पढ़ाई कर लो, घूम फिर के संभालना तो आपको बिजनेस ही है। मैंने बहुत फैमिलीज़ में ऐसा देखा है कि बच्चे बहुत हायर एजुकेशन लेते हैं, ग्रेजुएशन कर लिया, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया, एमबीए कर लिया और हायर एजुकेशन कर ली, बाहर विदेश से भी पढ़ के आ गए, लेकिन उसके बाद भी संभालना उनको अपना बिजनेस ही है। तो आपके पास क्या वो अपॉर्चुनिटी है, मतलब आपकी फैमिली में जॉब की प्रायोरिटी है या बिजनेस की प्रायोरिटी है। बिजनेस बैकग्राउंड है तो आपको चूज़ करना है कि career vs love आपकी चॉइस होगी। Feeling and emotion of a family. कई बार क्या होता है, बच्चों को लेकर ना माँ बाप के बड़े सपने होते हैं कि भाई इसकी शादी हम ऐसे करेंगे, धूमधाम से करेंगे, अपनी चॉइस से करेंगे, अपने रिलेशन से करेंगे, अपने आजकल ऐसा है, आज भी हमारे ट्रेडिशन में इस तरह का माहौल है कि हम अपनी अपनी जाति में, अपने धर्म में, अपने समुदाय में वो मैरिज करेंगे। तो आपके पेरेंट्स की फीलिंग क्या है, उनके इमोशन क्या है, इस बात पर भी ध्यान आपको देना होगा लव वर्सेस Career को सिलेक्ट करने के समय। और साथ में आपके पर्सनल गोल क्या हैं, आपके विज़न क्या हैं, आप अपनी लाइफ के बारे में क्या सोचते हैं, ये निर्णय भी शत प्रतिशत आपका होगा। पर एक प्रॉब्लम है कि जब हम 21-22 साल की एज पर होते हैं तो हमें लगता है हमारी लाइफ के बारे में हम सब कुछ डिसाइड कर सकते हैं, हम सब कुछ जानते हैं, हमें सब कुछ पता है। अरे 20 साल पहले कुछ और होता था, आपके ज़माने में कुछ और होता था, आज का ज़माना ऐसा नहीं है, भविष्य में ऐसा नहीं होगा। दोस्तों, जो ज़माना आज है वो आज से 10 साल पहले भी था, 20 साल पहले भी था और आज के 20 साल बाद भी होगा। लव मैरिज आज भी होती हैं और लव मैरिज 20 साल पहले भी होती थी, 40 साल पहले भी होती थी, 60 साल पहले भी होती थी। ऐसा नहीं है कि ज़माने में लोगों के थॉट प्रोसेस पे बहुत बड़ा परिवर्तन आया है और भविष्य में भी ऐसा होगा। आज अगर लव मैरिज हो गई ना तो भविष्य में भी अरेंज मैरिज होंगी।
होती हैं और होती आ रही हैं। तो ये निर्णय आपको ये देखना है कि आपकी फैमिली की फीलिंग्स क्या हैं, किस तरह के इमोशंस आपके फैमिली के लोग आपके लिए रखते हैं, आपकी लाइफ के गोल क्या है, विज़न क्या है, और आप अपनी लाइफ को कहाँ देखते हैं। अगले, मैंने बताया ना 18 से 24 साल की एज है, तो 18 से 24 साल का जो टाइम है ना, गोल्डन पीरियड, इसी में आपको डिसीजन लेना है कि आपको अपनी लाइफ से क्या एक्सपेक्टेशन है। इसके अलावा सोशल वैल्यूज़, फ्रेंड्स आप सोशली कितना भी डेवलप हो जाएं, आप फाइनेंशियली कितने भी साउंड हो जाएं, आपकी फैमिली कितनी भी हायर एजुकेटेड हो जाए, आपका सोचने का तरीका ना कितना भी मॉडर्न हो जाए, आज भी सोशल वैल्यूज़ लव मैरिज को लेकर बहुत डिफरेंट होती हैं। लव मैरिज के बाद भी अगर पेरेंट्स ने अरेंज भी कर दिया ना, उसके बाद भी जो वैल्यूज़ है बहुत डिफरेंट होती हैं। आपको ये देखना है कि क्या आप सोशल वैल्यूज़ को अपनी लाइफ में महत्व देते हैं, यदि नहीं तो वो आपकी चॉइस होगी, और यदि हाँ तो आपको इसका अनुभव भी बहुत जल्दी हो जाने वाला है। जो लोग कहते हैं ना कि सोशल वैल्यू का हमारी लाइफ में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आज से 20 साल पहले भी लोग ऐसा सोचते थे, आज से 50-60 साल पहले भी लोग ऐसा सोचते थे, उस समय भी लव मैरिज होती थी। लेकिन इसका अनुभव पता कब होता है सोशल वैल्यूज़ का? इसका अनुभव जब होता है जब आपकी शादी हो चुकी होती है और आज से 15 साल, 18 साल, 20 साल, 25 साल बाद जब आपके बच्चे बड़े होते हैं और जब आप अपने बच्चों के रिश्ते के लिए समाज में जाते हैं ना, तब आपको पता था कि सोशल वैल्यूज़ की क्या अहमियत होती है लाइफ में। इसीलिए आप सोशल वैल्यूज़ को भी ज़रूर काउंट करो कि आप अपनी सोशल वैल्यूज़ को कैसा बनाना चाहते हैं। ये आपका पर्सनल डिसीज़न होगा। और जब भी आपके मन में कोई थॉट प्रोसेस आए ना, तो मेरी बात को ना सुनकर आप उन अनुभवी लोगों से बात करें, अपने सर्कल में ऐसे लोगों से ज़रूर बात करें जिन्होंने अरेंज मैरिज की है, जिन्होंने अपने Career को प्रायोरिटी दी है, जिन्होंने लव मैरिज की है, जिन्होंने लव मैरिज के साथ साथ अपने Career को प्रायोरिटी दी है। और कुछ ऐसे भी कपल आपको मिलेंगे जिन्होंने लव मैरिज के साथ साथ उस लव मैरिज को पेरेंट्स की रजामंदी से अरेंज मैरिज में कन्वर्ट किया है। तो लव वर्सेस Career ये एक बहुत बड़ा डिबेट वाला टॉपिक है। बहुत सारे लोग मेरी बात से सहमत होंगे और बहुत सारे लोग मेरी बात से सहमत नहीं होंगे। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप मेरी बात से सहमत हैं या नहीं, फ़र्क इस बात से पड़ता है आप अपने Career के बारे में, आप अपने Pyaar के बारे में, आप अपने भविष्य के बारे में क्या सोचते हैं। इसीलिए निर्णय लेने से पहले आप ये ज़रूर आइडेंटिफाई करें कि आपकी फैमिली का बैकग्राउंड क्या है, आपकी अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, आपके फीलिंग एंड इमोशंस क्या हैं आपकी फैमिली के, इसके अलावा आपके लाइफ के खुद के पर्सनल क्या गोल हैं, क्या विज़न है, क्या आप करना चाहते हैं, अपने जीवन को अगले 20 वर्ष में आप कहाँ तक देखना चाहते हैं और समाज में आपकी क्या वैल्यू होने वाली है। इसका अनुभव आपको उन लोगों से हो जाएगा जिन्होंने अपनी लाइफ में लव मैरिज की है या लव मैरिज को अरेंज किया है या अरेंज मैरिज की है। उनकी सोशल वैल्यूज़ को जब आप स्टडी करेंगे तो आप सही निर्णय पर पहुंचेंगे। मेरा उद्देश्य आपको किसी भी बात को लेकर गाइड करना नहीं है, मेरा उद्देश्य किसी भी बात को लेकर प्रेशराइज करना नहीं है कि आप Career को प्रायोरिटी दें या आप लव को प्रायोरिटी दें या आप दोनों को एक साथ लेकर चलें। मेरा उद्देश्य है आपको केवल उन बातों से अवगत कराना, उन बातों से अवेयर कराना जो कई बार हम एज के उस गोल्डन पीरियड में अपने फ्रेंड सर्कल पे डिस्कस नहीं कर पाते, अपने पेरेंट्स से डिस्कस नहीं कर पाते, अपने सोशल सर्कल के लोगों से डिस्कस नहीं कर पाते। तो वो डिसीजन लेने से पहले निर्णय आपका होगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।